खुलासा में आपको दिखाते हैं भागलपुर से एक विशेष रिपोर्ट। कहलगांव स्थित एनटीपीसी का ऐश पाउंड एक बार फिर सात नवंबर को ध्वस्त हो गया। इससे पहले जब अगस्त में यह पाउंड ध्वस्त हुआ था तो एनटीपीसी ने बारिश का बहाना बनाया था, पर इस बार बिना बरसात जब यह पाउंड टूटा है तो प्रबंधन की नींद खुली, लेकिन तब तक 200 एकड़ में राख से युक्त पानी फैल गया है। किसानों का बड़ा नुकसान हुआ है। देखिए भागलपुर से रवि कुमार की रिपोर्ट।
भागलपुर ज़िले के कहलगाँव का एनटीपीसी प्रबंधन की लापरवाही एक बार फिर सामने आई है। आपको बता दें कि पिछले सात अगस्त को सुपर थर्मल पावर स्टेशन के ऐश पाउंड का तालाब जब ध्वस्त हुआ था तो काफ़ी बवाल हुआ था और इस ऐश पाउंड के ध्वस्त होने की खबर आपको खुलासा ने बताया था। लेकिन उस दौरान प्रबंधन ने बरसात का बहाना लेकर पाउंड के ध्वस्त होने की बात रखकर पाउंड की मरम्मती की बात कही थी। पर अब जबकि बरसात का नामो निशान नहीं है, तब एक बार फिर सात नवंबर को पहले से ध्वस्त हुए ऐश पाउंड ध्वस्त हो गया है। इस राख के तालाब के ध्वस्त होने से इलाके के किसानों के लगभग 200 एकड़ खेतों में यह राख युक्त पानी फैल गया है। लिहाजा इन खेतों में लगी फसल भी राख वाले पानी से खराब होने लगी है। इस राख युक्त पानी के खेतों में फैलाव के बाद किसान हाहाकार कर रहे हैं। इलाके के लोगों की माने तो ऐश पाउंड को ध्वस्त करने में स्थानीय ठेकेदारों का हाथ बताया जाता है, क्योंकि ऐश पाउंड के टूटने के बाद इसकी मरम्मती के नाम पर करोड़ों के टेंडर का खेल होता है। बहरहाल स्थानीय पुलिस और एनटीपीसी कहलगांव प्रबंधन ऐश पाउंड के ध्वस्त होने की जांच में जुट गई है। खुलासा के लिए श्रुति प्रिया के साथ भागलपुर से रवि कुमार की रिपोर्ट। हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल khulasa media को कीजिए सब्सक्राइब और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।